Hello, welcome to perfect recipe with Amita. आज की परफेक्ट रेसिपी है खिली खिली सी बनने वाली साबूदाने की खिचड़ी। कई बार साबूदाने की खिचड़ी ठीक से बन नहीं पाती है, चिपचिपी बनती है। और आज के इस वीडियो में आपको बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मिलने वाले हैं, जिससे आपकी बनाई हुई खिचड़ी भी खिली खिली सी बन जाएगी। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप साबूदाना। इस साबूदाने को हमें पहले अच्छे से धो लेना है। ये पानी में फेंकने वाली हूँ और फिर हम साबूदाने को भिगोएंगे। जब भी हम खिचड़ी बनाते हैं तो साबूदाना भिगोना ये स्टेप बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर इस स्टेप में गड़बड़ हो गई तो साबूदाने की खिचड़ी ठीक से नहीं बन पाती है। इसे भिगोने के लिए मैंने इसमें पानी डाल दिया है और हमें पानी उतना ही डालना है जितने पानी में साबूदाना अच्छे से डूब सके, उससे ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। अब इसे भिगोकर हमें पाँच से छः घंटे तक रख देना है। पाँच छः घंटे में साबूदाना अच्छे से भीग जाएगा। अब पाँच छः घंटे बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं ये अच्छा फूला फूला सा बन चुका है और ये खिला खिला भी है, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है और अंदर तक दाना दाना पूरी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम खिचड़ी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में मैंने ये मेल्टेड घी डाल दिया है और उसमें मैं डालूंगी ये ज़ीरा। अगर आप व्रत में ज़ीरा नहीं खाते हैं तो आप ना डालें। फिर उसके बाद मैंने ये हरी मिर्चें भी उसमें डाल दी है और ये डाल दिया है आलू। आलू को हमें इस घी वाले तड़के में अच्छे से पका लेना है, लेकिन उससे पहले मैंने इसमें डाल दी है थोड़ी सी कसी हुई अदरक। बस ज़रा सी अदरक डालने से इस खिचड़ी का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अब इस तरह से ढककर हमें इन आलूओं को पका लेना है। बस दो मिनट हम ढक देंगे तो आलू अच्छे से अंदर तक पक जाएंगे। आलू पकने में वैसे भी ज़्यादा समय नहीं लगता है। हम एक बार इसे चला लेते हैं और चेक करते हैं कि आलू अंदर तक पका है या नहीं। ये देखिए, ये आलू अब पक चुके हैं। अब हम इसमें मिलाएंगे भिगोए हुए साबूदाने। अब हमें इसे एक बार मिक्स कर लेना है और इस तरह से लगातार हमें चलाते रहना है, क्योंकि साबूदाना तले में जल्दी से चिपक जाता है और ऐसा ना हो इसलिए हम इसे चलाते रहेंगे। मैंने इसमें डाल दी है ये कूटी हुई मूंगफली। ये मूंगफली को भून कर मैंने दरदरा सा कूट लिया है और इसे मैंने इसमें मिला दिया है। यह है स्वादानुसार नमक। नमक आप अपने स्वादानुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें डाल दी है थोड़ी सी चीनी और ये कसा हुआ फ्रेश नारियल। महाराष्ट्र में इस खिचड़ी में ये ग्रेटेड कोकोनट ज़रूर डाला जाता है। अगर आपके यहाँ ये अवेलेबल नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इन सारी डली हुई चीज़ों को हमें अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है।
और इस खिचड़ी को बनाते वक्त हमें घी का भी ज़रूर ध्यान रखना है। अगर घी ज़रूरत से ज़्यादा कम डालेंगे तो ये खिचड़ी खिली खिली बिल्कुल भी नहीं बनेगी। और अगर घी ज़्यादा डाल दिया तो तो उसमें वो बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं होगा और खाते वक्त पूरा घी घी मुंह में आएगा और वो बिल्कुल भी खाने में अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए साबूदाना भिगोते वक्त पानी का और तड़का लगाते वक्त घी का हमें खास ध्यान रखना है, तभी ये खिचड़ी एकदम खिली खिली सी बन जाएगी। और ये खिचड़ी पकी है या नहीं, ये जानने के लिए उसका हम कलर देखेंगे। पहले साबूदाना कैसा था और अब ये थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने लग गया है। तो जैसे ही साबूदाना ट्रांसपेरेंट होता है तब आप समझ जाओ कि ये खिचड़ी पक चुकी है। मैं खिचड़ी पकाते वक्त बिल्कुल भी उसमें ढक्कन का इस्तेमाल नहीं करती हूँ, क्योंकि हम जब ढक देते हैं तो भाप की पानी की वजह से वो साबूदाना आपस में चिपकने लगता है और खिचड़ी अच्छी नहीं बनती है। इसीलिए ये बिना ढके ही हमें पकानी है और ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप है। और इसे पकने में बस 10 मिनट लगते हैं। आप देख सकते हैं ये खिचड़ी अब तैयार है और एकदम खिली खिली सी बन गई है। है ना इसे बनाना कितना आसान। आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम फिर मिलेंगे ऐसी ही एक परफेक्ट रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, अच्छा अच्छा खाना बनाते रहिए, खाते रहिए और खिलाते रहिए।